हूँ आपको अपने चैनल Tech Rajput पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ goibibo के बारे में। तो goibibo से मैंने एक अगस्त के लिए एक फ़्लाइट बुक किया था, दो पैसेंजर थे हम, तो उसके लिए हमने फ़्लाइट बुक किया था। तो वो फ़्लाइट उस समय कोविड का टाइम था, तो बाद में वो कैंसिल हो गया था। तो उसके बाद तब से मैं उसके refund का मतलब स्टेटस का वेट कर रहा था कि कैसे मेरा refund आएगा, क्योंकि उसके बाद तो मैंने दूसरी फ़्लाइट बुक करके एयर एशिया का फ़्लाइट बुक करके, अच्छा मैंने goibibo से बुकिंग करी थी और गो एयर वालों का फ़्लाइट था, तो वो कैंसिल कर दिया था उन्होंने बाय डिफ़ॉल्ट ही, तो फिर उससे मैं जा नहीं पाया था। फिर मैंने एयर एशिया से आया था बुक करके जैसे तैसे। तो मैं उसके refund का बहुत काफ़ी दिनों से वेट कर रहा था कि कैसे refund आएगा। और उसमें तो मतलब मैं जब उनसे कांटेक्ट कर रहा था तो वो तो बता रहे थे कि भाई पैसा भी नहीं मिलेगा और आपको बुक करना पड़ेगा कोई फ़्लाइट एक साल के अंदर अंदर, गो एयर वाले बोल रहे थे। तो उस समय तो बड़ा मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा पैसा तो refund आने से रहे। तो ये चीज़ मैंने यूट्यूब वगैरह पे भी किया तो सारे लोगों का यही इशू है। और अगर आप देखोगे, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, एक चीज़ जो मुझे सबसे बेकार लगी कि अगर आप goibibo पे जाके देखोगे तो आपको कहीं पे भी हेल्प का सेक्शन नहीं मिलेगा, इनका कस्टमर केयर का कॉन्टैक्ट नंबर नहीं मिलेगा, या आपको इनका कोई ईमेल आईडी हेल्प के लिए नहीं मिलेगा, या कुछ भी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये चीज़ मुझे बहुत खटक रही थी, जिससे मैं goibibo से तो मैं कॉन्टैक्ट ही नहीं कर पा रहा था। और गो एयर वालों ने उस समय मुझे बोला था कि मतलब एक एक साल तक आपका वो टिकट जो है स्टेटस उसका ओपन रहेगा, आप कोई और बुक कर सकते हो। तो उस समय का ये था मेरा सीन। तो उस समय से मतलब अगस्त से लेके मैंने तो छोड़ ही दिया कि भाई मेरा refund आने वाला है, तो मैं भूल ही गया उसको, क्योंकि मैंने सर्च वगैरह करके देखा था तो सारे लोग ट्विटर वगैरह पे यही हंगामा चल रहा था कि किसी को refund वगैरह नहीं मिल रहा है जैसे तैसे। तो मैंने कहा यार छोड़ो, अभी कोविड का टाइम चल रहा है, बाद में देखते हैं इसके बारे में। तो फिर मैंने रिसेंटली देखो, अभी मुश्किल से तीन चार दिन पहले की बात है, मैंने देखा कि देखते हैं कि क्या चल रहा है, मेरा वो refund का कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो मैंने फिर से एक बार गो एयर, उस समय तो गो एयर का तो कस्टमर केयर का नंबर लग ही नहीं रहा था, मतलब मैं गो एयर को कॉल करता था और वो उठाते ही नहीं थे फ़ोन। तो फिर मैंने छोड़ ही दिया। मैंने देखो आप अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी ये सब भूल गया मैं। तो अभी चार पाँच दिनों पहले मैंने गो एयर को कांटेक्ट करने की कोशिश करी, फिर उनका फ़ोन लग गया, उन्होंने फ़ोन उठाया और सरप्राइजिंगली वो उन्होंने अमाउंट refund कर दिया वहाँ से। उन्होंने बोला कि भाई हम आपका अमाउंट refund कर देते हैं और आपका अमाउंट जो है वो goibibo के पास जाएगा, क्योंकि उनके थ्रू आपने बुक किया था, तो आप उनसे पैसे ले सकते हो फिर। तो मैं बड़ा खुश हो गया कि वाह, ये तो मतलब सरप्राइज़ था मेरे लिए। तो उन्होंने का उनका मेल वगैरह भी आ गया कि पैसे refund कर दिए उन्होंने। तो ठीक है, तो ये देखो, मैंने टिकट बुक किया था, ठीक है, मैंने टिकट बुक किया था दस हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये का, और जिसमें से गो एयर ने मुझे refund किया दस हज़ार एक सौ छियासी रुपये, मतलब तीन सौ के अराउंड इन्होंने काट लिया पैसा। तो मैं फिर भी खुश था कि चलो अच्छी बात है भाई, गो एयर ने तीन सौ काट लिया, दस हज़ार एक सौ छियासी रुपये refund किए। तो अब ये जो अमाउंट है वो गो उसके बाद GoIbibo के पास चला गया है। अब मैं आया कि GoIbibo से कैसे पैसे निकाले जाएँ, तो उसके लिए मैं ढूँढने लगा। तो मुझे GoIbibo में मुझे कहीं भी इनका कांटेक्ट करने का कोई जरिया नहीं मिल रहा था कि मैं कैसे इनसे कांटेक्ट करूँ। फिर मैंने यूट्यूब वगैरह किया, गूगल किया, तो सबका यही समस्या है, सारे लोगों का यही समस्या है। तो फिर मैंने इसका सॉल्यूशन ढूँढने की कोशिश करी। फिर मैंने कहीं पे देखा कि लोग ट्विटर पे काफ़ी ट्वीट करके इनको बता रहे हैं अपने इशूज़ को। तो मैंने भी ट्विटर खोला, मैं आपको ट्वीट दिखाता हूँ। तो वैसे मैं ज़्यादा ट्विटर चलाता नहीं हूँ, एक दो बार ही मैंने चलाया ट्विटर। तो मेरा मुझे लगता है मुश्किल से दो ट्वीट है आज तक का। तो मैं अपने प्रोफाइल पे जाता हूँ और ये देखो, ये मैंने एक GoIbibo को एक ट्वीट किया, मैंने अपना पी एन आर नंबर बताया उनको। तो मैं ये इसलिए बता रहा हूँ आपको कि अगर आपने भी कभी ऐसे कोविड के टाइम पे आपने भी अगर कोई फ़्लाइट वगैरह बुक किया और आपका refund नहीं आ रहा तो आप कैसे refund ले सकते हो, इसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ मैं इस वीडियो में। तो आप ये यही स्टेप्स फॉलो करके आप भी refund ले सकते हो, क्योंकि मेरा refund आ गया है और वही चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें कि कैसे मैंने refund लिया है, पहले गो गो एयर से और फिर GoIbibo से। तो गो एयर से तो मैंने बता दिया आपको कि मैंने उनको कस्टमर केयर पे कॉल किया था और फिर उन्होंने refund इनिशिएट कर दिया, ज़्यादा झमेला नहीं किया उन्होंने। और उसके बाद तीन चार दिन में मुझे लगता है उनका एक मेल आ गया था कि हाँ भाई आपके पैसे गो GoIbibo को चले गए हैं। फिर मैंने GoIbibo को ये ट्वीट किया, तो ट्वीट का रिप्लाई तुरंत ही आ जाता है। वो क्या बोलते हैं कि we want to fix this for you, और वो एक लिंक देते हैं कि इस पर आप जो है अपना डिटेल भर दो। तो उस पर मैंने अपना सारा डिटेल वगैरह भर दिया था, ठीक है। तो जैसे आप ये ट्विटर पी एन आर नंबर के साथ करोगे तो उनको पता होता है कि किस बंदे ने इस पी एन आर के कोरस्पॉन्डिंग बुक किया था, तो उनको आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पहले ही पता होता है। तो आपको बस इस लिंक पे जाके अपना वो डिटेल्स वगैरह भर देना है, ठीक है। वो कमेंट वो एक टेक्स्ट एरिया होता है उसमें आपको लिख देना क्या इशू था। तो मैंने वो सारी चीज़ें लिख दी कि भाई मैंने अगस्त में फ़्लाइट बुक किया था और अभी तक मुझे कोई refund नहीं मिला है। मैंने उनको ये नहीं बताया कि मैंने तीन चार दिन पहले ही गो एयर को बोल के पैसे वापस करवाए हैं। मैंने उनको बोला कि अगस्त से मैंने टिकट बुक किया था और अभी तक मुझे कोई refund नहीं मिला है, जबकि गो एयर ने मुझे पैसे refund कर दिए, ठीक है। तो मैंने उनको ये नहीं बताया था कि भाई गो एयर ने मुझे तीन चार दिन पहले ही पैसे वापस किए हैं, मैंने उनको बस ऐसे लिखा। तो अगर आप भी चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, ओके। तो ये हो गया फिर। और देखो चार दिन पहले का ये उनका रिप्लाई, और फिर मैंने डाला उस पर, और मैं देखो आपको दिखाता हूँ, आज के आज का ही मेल है, आज ही आज एक मेल आया मुझे और मैं खुश हो गया फिर। तो यहाँ मैं GoIbibo सर्च करता हूँ मेल में, तो ये देखो मेल क्या बोलती है कि फ़्लाइट कैंसिल refund स्टेटस इतना हैज़ बीन प्रोसेस्ड। तो नौ हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये इन्होंने प्रोसेस कर दिए। और यहाँ पे फ़्लाइट का पूरा ब्रेकअप है कि भाई देखो ये सारा ब्रेकअप है जिसमें इन्होंने छः सौ रुपये जो है जी आई कन्वीनियंस फ़ीस में से इन्होंने काट लिया। ठीक है, अब वैसे तो ठीक है, तो नौ हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये, चलो इतना हिसाब नहीं करते हैं, जितने पैसे आ गए बहुत है। तो छः सौ रुपये इन्होंने काट लिया, तो मुझे नौ हज़ार दो सौ बहत्तर सतहत्तर रुपये इन्होंने मेरे जो क्रेडिट कार्ड से मैंने पेमेंट किया था उसी में पे कर दिए। और ये मैंने अभी आज अपने क्रेडिट कार्ड में भी जाकर देख लिया कि भाई पैसे आए हैं कि नहीं, तो उसमें भी आ गया, रिफ्लेक्ट हो गया अमाउंट। तो मैं काफ़ी खुश हूँ इस बात से। तो मैं एक चीज़ आपको ये बताना चाहता हूँ कि आ, कुछ लोग बोलते हैं कि वो क्रेडिट सेल वगैरह कुछ होता है, मुझे पता नहीं है कि वो चीज़ क्या होता है, कि वो गो Goibibo में शायद कुछ क्रेडिट सेल वगैरह कुछ झमेला है कि उसमें पैसे आते हैं, फिर आपको फ़्लाइट बुक करना होता है उन्हीं के अमाउंट से। तो मेरे केस में तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मैंने जिस सोर्स से पैसे फ़्लाइट बुक किया था उसी सोर्स में पैसे आ गए। वैसे तो मैं फिर इससे Goibibo से काफ़ी परेशान था और मुझे काफ़ी गुस्सा आ रहा था इन पर, लेकिन अब पैसे अब वापस आ गए हैं तो चलो उतना टेंशन नहीं है। तो मैं आपको ये सॉल्यूशन बता दे रहा हूँ कि अगर आपको भी ये ऐसी परेशानी हो रही है तो आप भी ऐसे पैसे वापस ले सकते हो। और Goibibo को मैं बोलना चाहूँगा कि कृपया आप अपनी जो सर्विस थोड़ी सुधारें और यहाँ पे हेल्प वगैरह का सेक्शन दें और कस्टमर केयर का नंबर वगैरह डालें और प्रॉपर सर्विस प्रोवाइड करें। क्योंकि जब बंदा यार Goibibo या कोई भी ऐप इंस्टॉल करता है उस समय उसको इतना आइडिया नहीं होता कि भाई एक बार देख लें कि सर्विस कैसी है इनकी। ठीक है, तो वो तो बंदा बुक कर लेता है, अब जब बाद में उसको कैंसिलेशन का या refund का टाइम आता है फिर वो जाए ये नंबर ढूँढने जाता है और फिर उसको नंबर कहीं नहीं मिलता। ठीक है, अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, आप गूगल पे जाओ और यहाँ पे लिखो, ये फ़ोन थोड़ा फंस रहा है, आप यहाँ पे लिखो, आप जाकर गूगल पे लिखना, चलो फ़ोन मेरा फंस रहा है अभी, गूगल पे जाकर आप लिखना कि Goibibo का कस्टमर केयर नंबर कैसे ढूंढें ऐसा कुछ, तो आपको पता चलेगा कितने लोग इस चीज़ से परेशान हैं कि उनको कस्टमर केयर का नंबर नहीं मिल रहा और वो उससे बात नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो चलो मैंने आपको बता दिया कि ट्विटर के थ्रू इनसे आप कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ कि आपको भी अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिले और आपके भी पैसे refund आ जाए। तो thank you very much, have a nice day.